नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। UP Lekhpal expected cut off all category को लेकर के बात करेंगे, मेल और फीमेल दोनों के लिए, जिसमें general, OBC, EWS, SC, ST, freedom fighter, ex serviceman, PH सभी कैटेगरी को लेकर के बात करेंगे। वीडियो को आप सभी प्लीज़ पूरा देखिएगा। मेल और फीमेल की अलग अलग कट ऑफ आपको बताएंगे। ऑफिशियल आंसर की कल आ चुकी है, लेकिन डाउनलोड नहीं हो पा रहा था। और आप देखेंगे कि पहले टीसीएस एग्ज़ाम करवाते थे यूपी ट्रिपल एस सी की, अब दूसरा जो है यहाँ पे एजेंसी आ चुके हैं, तो पूरा फॉर्मेट ही अलग कर दिया उन्होंने, किस प्रकार से आपको आंसर की चेक करना है, किस प्रकार से आपको उसमें ऑब्जेक्शन रेज करना है। और अभी थोड़ी देर पहले, लगभग एक डेढ़ घंटे पहले साइट प्रॉपर चल रही है। जब हमने वीडियो अपलोड किया है उस टाइम से आप देखिएगा, एक सवा घंटे डेढ़ घंटे पहले साइट प्रॉपर चल रही है, आप डाउनलोड कर सकते हैं। सभी लोग अपने सीरीज से आप अपना आंसर की ओ एम आर सीट जो कार्बन कॉपी है उससे आप आंसर की मिलान कर लिए होंगे या फिर कर रहे होंगे। तो अब आपके जो नंबर होंगे उसमें कुछ नंबर घटना नहीं है आपके, बल्कि उसमें अगर कॉमन, चूँकि कॉमन अंक मिलने के चांस बहुत ज़्यादा हैं। एक आप देखेंगे संप्रदान कारक वाला, एक उज्ज्वला योजना वाला, एक जो सहायता, एक जो राशि दी जाती है कन्याधन वाला, टेंथ के बाद ट्वेल्थ के बाद के लिए होता है। और इसी तरह से चार पांच प्रश्न हैं सब मिला करके। एक आपका जो न, नमक सत्याग्रह है कि न, नमक, चूँकि जब सत्याग्रह कब शुरू हुआ था, नमक कानून तोड़ने के पश्चात दांडी नमक स्थान पर, कहीं किस कुछ आयोग में उसको दांडी माना है सही, और यहाँ पर साबरमती को सही माना गया यूपी ट्रिपल एस सी आयोग के द्वारा। इसी तरह से पाँच से छः ऐसे प्रश्न हैं जो लग रहा है कि ऑब्जेक्शन लायक हैं, और मेरे हिसाब से कम से कम तीन से चार कॉमन अंक मिलना चाहिए, तीन से चार कॉमन अंक। उज्ज्वला वाले में अगर आप अंग्रेजी वाला अगर वर्जन देखेंगे ना, तो उसमें फिर फर्स्ट ऑप्शन जो उज्ज्वला है वो गलत है, उसमें नन ऑफ these होना चाहिए। आजीविका मिशन भी उसमें नहीं हो पाएगा। तो मेरे हिसाब से कम से कम तीन या चार कॉमन अंक देना चाहिए आयोग को। तो आपको जहाँ पे डाउट लगे, जिनको भी डाउट लगे, आप अपने हिसाब से, क्योंकि अगर एक दो कॉमन नंबर मिल जाते हैं तो आपके एक दो नंबर बढ़ जाएंगे, अगर वो प्रश्न गलत होंगे तो आपके बढ़ जाएंगे नंबर, और प्लस आपके जो नेगेटिव मार्किंग हो रहे होंगे उस प्रश्न के गलत होने की वजह से वो नेगेटिव मार्किंग भी आपका प्लस हो जाएगा, आपको मिल जाएंगे नंबर उसके जो कट रहे हैं अभी हैं। तो आप ऑब्जेक्शन ज़रूर करिएगा जिनको भी डाउट लगे, जिन भी प्रश्नों में लगे आपको अपने हिसाब से, और साक्ष्य एविडेंस आपको एन सी ई आर टी की बुक, मतलब ऑथराइज्ड बुक की ही लेनी है, ऐसा नहीं गूगल वगैरह का वो नहीं चलता है। तो यहाँ पर देख लेते हैं एक बार एक्सपेक्टेड कट ऑफ, और थोड़ा सा आप मेरी बात पूरी सुनिएगा, मैं आप सभी से निवेदन करता हूँ। जैसे यूपीएसआई में आप देखेंगे 76% कट ऑफ गई थी, लगभग 75% लोअर का। मैं दो तीन भर्तियों का ही एग्जांपल यहाँ पे ले रहा हूँ। केवल यूपीएसआई वाले में नेगेटिव मार्किंग भी नहीं था, यहाँ पर तो नेगेटिव मार्किंग था लोअर पीसीएस वाले में वन फोर्थ पेपर जो मेंस की बात कर रहा हूँ मैं, लोअर की डीबी से पहले के रिजल्ट।
और इसका तो मतलब जो फाइनल रिजल्ट की बात कर रहे हैं तो अगर डीवी से पहले का देखेंगे तो और भी थोड़ा सा कम कर लेंगे आप। तो यहाँ पे सोचने वाली बात यह है कि इतना ज़्यादा आप कैसे एक्सपेक्ट कर रहे हैं। पहले जब लेखपाल का एग्ज़ाम होने वाला था तो पीईटी का जो कट ऑफ है पचास तक बताया जाता था, ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो है लेखपाल का कोर्स खरीदेंगे। और अभी जो है लेखपाल की परीक्षा हो चुकी है तो पीईटी का कोर्स खरीद हमको बेचना है, तो खूब कट ऑफ हाई बताएंगे लेखपाल की ताकि लोग पीईटी का कोर्स खरीदें। मैं किसी के ऊपर आरोप नहीं लगा रहा हूँ, किसी के भी ऊपर, ये सिर्फ मेरा अपना एक निजी विचार है। लेकिन कट ऑफ इतनी हाई कैसे जा सकती है बताइए? तिरासी, चौरासी, पचासी, छियासी, मतलब यूडीए, एलडीए, सप्लाई इंस्पेक्टर का समझ में आ रहा है, चलिए सत्तासी, अट्ठासी, नवासी, नब्बे तक कट ऑफ या नब्बे प्लस भी जा सकती है जनरल के लिए, वो समझ में आ रहा है। वहाँ सीटें केवल सेवेंटी सिक्स है। कितना भी फर्जीवाड़ा हुआ होगा तो क्या आठ हज़ार पचासी में दो चार हज़ार सीटें फर्जीवाड़ा की हो गई? सौ दो सौ फर्जीवाड़ा हो सकता है। उसमें भी आप देखेंगे बहुत सारे लोग पकड़े गए हैं, जांच चल रही है, उसमें और भी फर्जीवाड़े वाले हों तो वो भी पकड़े जाएं, ताकि किसी भी मेहनती अभ्यर्थी की जो उम्मीदें हैं, जो उनके परिवार का सपना है, वो पूरा होने से वंचित न रह जाए। तो इतनी हाई कट ऑफ नहीं जानी चाहिए मेरे हिसाब से। और जो मैं आपको कट ऑफ यहाँ पे बता रहा हूँ ये केवल अनुमान से नहीं बता रहा हूँ, हमने भी पेपर दिया है, हमने भी पेपर का लेवल देखा है, हमने आपको नंबर भी अपने शेयर किए थे किस सेक्शन में कितने नंबर हैं, और हमारे उतने ही नंबर ऑफिशियल आंसर की के बाद से भी हैं। तो थोड़ी सी कमी तो रह गई है हमसे, ग्रामीण परिवेश वाला सेक्शन थोड़ा सा हमारा सही नहीं था, सही नहीं पेपर हो पाया, बाकी और सब ठीक था। तो ग्रामीण परिवेश वाले में भी आप देखेंगे कोई कितना भी ज़्यादा सही करके आया होगा, सत्रह, अट्ठारह, उन्नीस, बीस, बीस से नीचे सब लोग हैं। तो पाँच छः प्रश्न तो यहाँ पर गलत हो गए सीधे सीधे, सात से आठ नंबर यहाँ पे माइनस हो जाते हैं। तो नब्बे के ऊपर जाना कहीं ना कहीं एक टफेस्ट कार्य था। हालांकि कुछ लोग टॉपर हो सकते हैं, कभी-कभी लक साथ दी जाता है, बट सबका लक तो साथ देगा नहीं। आठ हज़ार पचासी सेलेक्ट होंगे तो सबका आठ हज़ार पचासी का लक दो चार दस पचास का हो सकता है। तो मेरे हिसाब से 80 प्लस स्कोर एक अच्छा स्कोर है लेखपाल में, 80 प्लस का स्कोर बहुत है अच्छा, जिन्होंने बहुत अच्छा अटेम्प्ट किया होगा, जिनकी तैयारी बहुत अच्छी थी, उन्हीं के 80 प्लस स्कोर आए होंगे। और मैं ये जो कट ऑफ बताने जा रहा हूँ, मैं ये मान के चल रहा हूँ कि भर्ती में कोई भी फर्जीवाड़ा, कोई भी धांधली नहीं होगी। अगर कुछ है तो जांच के द्वारा वे लोग भी, वे अभ्यर्थी भी इस भर्ती से बाहर होंगे। यहाँ पर जितने भी फीमेल कैंडिडेट हैं, एक हमारा आपसे रिक्वेस्ट है, मैं फीमेल के लिए हम अलग से कोई कट ऑफ यहाँ पे आपको फिर से मतलब उसका कोई स्लाइड नहीं दिखाएंगे, उससे वीडियो लंबा होगा, आप परेशान होंगे। तो आप फीमेल जितने भी कैंडिडेट हैं आप यहीं पर देख लीजिएगा, और आप जिस भी कैटेगरी की होगी आप मेल वाला कट ऑफ देखिएगा और उसमें आप जो है एक से दो नंबर कम कर लीजिएगा, एक डेढ़ सवा दो नंबर तक आप मैक्सिमम दो नंबर तक कम करिएगा, उससे ज़्यादा नहीं, वो ज़्यादा फर्क नहीं पड़ने वाला, क्योंकि फीमेल कैंडिडेट की संख्या भी ठीक ठाक है, लेकिन मेल कैंडिडेट की तुलना में बहुत कम है। तो कम से कम आप एक से दो नंबर तक कम जरूर कर लीजिएगा, उससे भी कम जा सकती है मे बी।
तो मेरे हिसाब से जनरल या अनरिजर्व कैटेगरी में मेल के लिए 76 से 78 तक कट ऑफ जानी चाहिए, 78 से ज़्यादा नहीं जाना चाहिए, 76, 77, 78 के आसपास रहना चाहिए। अगर फीमेल है तो आप दो नंबर कम से कम कम कर सकते हैं इसमें, अधिकतम दो नंबर तक या कम से कम एक नंबर कम कर सकते हैं, मतलब 74 से लेकर के 76 के आसपास तक फीमेल अनरिजर्व या जनरल की कट ऑफ जानी चाहिए। ईडब्ल्यूएस और ओबीसी की कट ऑफ लगभग सेम जानी चाहिए। मेल कैंडिडेट के लिए 74 से 76 और अगर फीमेल कैंडिडेट है तो आप इसको 72 से 74 कर लीजिएगा फीमेल कैंडिडेट के लिए। मेल के लिए ओबीसी हो या आप ईडब्ल्यूएस हो, अब ईडब्ल्यूएस की जो कट ऑफ है कम नहीं जाएगी बहुत ज़्यादा, जैसे पहले गया हुआ है। बहुत लोगों ने ईडब्ल्यूएस बनवा लिया था लेखपाल फॉर्म भरने से पहले। तो 74 से 76 मेल, फीमेल के लिए 72 से 74 ओबीसी और ईडब्ल्यूएस का लगभग इसी के आसपास कट ऑफ जाना चाहिए। एससी कैटेगरी में मेल कैंडिडेट के लिए 72 से 74 और फीमेल कैंडिडेट में 70 से लेकर के 72 के बीच में फीमेल के लिए, मेल के लिए एससी के लिए 72 से 74। एसटी कैटेगरी में मेल के लिए 70 प्लस 70 के आसपास तक, 69, 70, 71 तक अधिकतम। अगर फीमेल कैंडिडेट है यहाँ पर तो 68 से लेकर के 70 तक, 70 से कम ही रहना चाहिए, 68 या फिर 67 कर लीजिए इसको आप, 67 से लेकर के 69 तक, ये बहुत है फीमेल एसटी कैटेगरी में। एक्स सर्विसमैन के कट ऑफ मेरे हिसाब से सबसे कम जानी चाहिए, एसटी के बराबर लगभग या फिर एसटी से भी कम जा सकती है। मेल कैंडिडेट माफ़ी चाहूँगा, फिर आप ऐसे देख लीजिए केवल जो विशेष आरक्षित वर्ग हैं यहाँ से, तो एक्स सर्विसमैन के लिए 64 से 66, फ्रीडम फाइटर के लिए इसको आप थोड़ा सा कर लीजिए 64, क्योंकि 63 थोड़ा कम लग रहा है, 64 से भी ऊपर जा सकता है, 65, 67 तक फ्रीडम फाइटर के लिए। तो इसको आप इतना ही मान के चलिए 63 से लेकर के 67 के बीच में। अच्छा, एक्स सर्विस मैन का एक बार फिर से देख लीजिए, हमने वो गलत हो गया था, 62 से लेकर के 66 तक एक्स सर्विस मैन में, 62 से 66 तो जो पहले बताया उसको आप छोड़ दीजिए, ये वाला आप देखिए। और एक लास्ट यहाँ पर पीएच कैटेगरी के लिए 66 से लेकर के 70 तक। तो ये हो गई कट ऑफ को लेकर के हमारी एनालिसिस। बाकी आप सभी अपने नंबर ज़रूर शेयर कर दीजिएगा, ऑफिशियल आंसर की आप लोग चेक कर लीजिए जिन लोगों ने चेक न किया हो, और आपको कितना कट ऑफ लग रहा है एक्सपेक्टेड आप ज़रूर बताइएगा। रिजल्ट जो है इसका जल्दी ही आएगा, सितंबर तक की उम्मीद है, लेट से लेट, और अक्टूबर नवंबर तक डीबी वगैरह होके या दिसंबर तक डीबी होकर के फरवरी मार्च तक आप देखेंगे फाइनल रिजल्ट भी देने की तैयारी है। तो वीडियो को आप सभी प्लीज़ लाइक और शेयर भी कर दीजिएगा अगर आपकी इच्छा हो, लाइक आप लोग ज़रूर कर दीजिएगा, और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।